हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को न्यू ट्रिक से बहुत ही आसानी से malai se ghi और पनीर दोनों बनाना बताऊंगी। यह बहुत आसानी से बन जाता है, इसे कोई भी बहुत ही आसानी से बना सकता है। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो ghi बनाने के लिए यहाँ पर मैंने पंद्रह दिन की मलाई को स्टोर करके रखा था। इसे मैंने फ्रीज़र में स्टोर करके रखा था क्योंकि पंद्रह दिन में नीचे फ्रीज़ में रखने से इसमें थोड़ा स्मेल आ जाता है। तो मलाई कभी भी आप स्टोर करिएगा तो इसे फ्रीज़र में ही स्टोर करिएगा। तो यहाँ पर हम एक स्टील का गिलास ले लेंगे। स्टील का गिलास आप कोई भी बड़ा या छोटा ले सकते हैं, इतना बड़ा ले जो मलाई अच्छे से मिक्स हो सके। तो स्टील के गिलास से हम मलाई को बिल्कुल अच्छे से फेंटेंगे तो ये बहुत आसानी से हो जाता है। तो इसे कंटिन्यू इसी तरीके से हम फेंटते रहेंगे। और थोड़े ही देर बाद ये देखिए मलाई का टेक्सचर बिल्कुल चेंज हो गया है। ये बिल्कुल लिक्विडी टाइप का और क्रीमी हो गया है। तो इसे इसी तरीके से कंटिन्यू हम फेंटते जाएंगे। तो ये देखिए अब ये गाढ़ा होने लगा है। तो ऐसे ही पाँच मिनट तक फेंटते रहेंगे। पाँच मिनट बाद ये देखिए बिल्कुल मक्खन जैसा तैयार होने लगा है। तो हम इसी तरीके से कंटिन्यू इसे फेंटते रहेंगे। और ये देखिए अब मक्खन से दूध अलग होने लगा है और मक्खन अलग हो गया है। तो दो मिनट और हम इसी तरीके से फेंट लेंगे अच्छे से। और इसमें तकरीबन आधा कप पानी डाल देंगे और इसे फिर पानी के साथ अच्छे से फेंटेंगे। पानी के साथ फेंटने से मक्खन बिल्कुल अलग हो जाता है और दूध जो इसमें है बिल्कुल अलग हो जाएगा। पानी आप रूम टेम्परेचर या थोड़ा ठंडा ही लीजिएगा। तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है मक्खन। तो ये देखिए अब मक्खन अलग हो गया है। तो हम गिलास को में से मक्खन को पोंछ कर अलग कर देंगे। और ये देखिए मक्खन के हम इस तरीके से बॉल्स बना लेंगे, बड़े-बड़े बॉल्स बना लेंगे। तो ये बहुत ही आसानी से थोड़े ही देर में तकरीबन दस मिनट में गिलास से मक्खन निकल कर तैयार हो गया है। अब हम इस मक्खन से घी और पनीर दोनों बनाना बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप बिल्कुल मत करिएगा। तो ये देखिए ये सारा मक्खन मैंने निकाल लिया है बॉल्स बना करके और ये कितना बड़ा बड़ा बॉल्स बनकर तैयार हुआ है। तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। तो ये देखिए इस तरीके से हम सारा मक्खन दूध में से छान लेंगे। तो अब इसमें मक्खन बिल्कुल नहीं बचा है, मैंने सारा मक्खन छान लिया है और इसका बॉल्स बना लिया है। तो ये देखिए ये अब इसमें मक्खन नहीं आ रहा है थोड़ा भी। तो अब इसको हम साइड में रख देंगे। अब ये जो दूध बचा है बिल्कुल गाढ़ा है, तो हम इसे एक देगची में डालकर रख देंगे। इसका यूज़ हम बाद में करेंगे।
तो इसे हम साइड रख देते हैं अभी। और ये देखिए, ये मक्खन के बॉल्स तैयार हो गए। तो हम इसे एक दो पानी से और अच्छे से वॉश कर देंगे ताकि इसमें जो भी दूध है वो अच्छे से निकल जाए। ये तो बिल्कुल फ्रेश है, कोई भी इसमें स्मेल नहीं है। अगर नहीं भी वॉश करेंगे तो कोई बात नहीं। तो एक बार हम इसे पानी से वॉश कर देंगे ताकि इसमें जो भी थोड़ा बहुत दूध रह गया है वो निकल जाए। तो ये देखिए, ये बॉल्स को हम अच्छे से पानी से वॉश कर देंगे। तो अब एक एक करके सारे बॉल्स को हम एक कढ़ाई में डाल देंगे। तो ये देखिए, ये टोटल हमारे छः बॉल्स बनकर तैयार हुए हैं और ये काफ़ी बड़ा बड़ा बॉल्स बना है। तो ये इस मक्खन को आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। और अब हम गैस चलाकर इस पर कढ़ाई चढ़ा देंगे। तो ये देखिए, जैसे जैसे कढ़ाई गर्म होने लगा है, मक्खन पिघलने लगा है तो अभी हम दस मिनट हाई फ्लेम पर इसे गर्म करेंगे। तो देखिए, ये थोड़े ही देर में मक्खन बिल्कुल अच्छे से पिघलने लगा है। तो ये देखिए, ये थोड़े ही देर में बिल्कुल पतला हो गया है। तो इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे, क्योंकि तेज़ फ्लेम पर ये उबल कर गिर सकता है। तो मीडियम फ्लेम पर इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे और थोड़ी ही देर में ये देखिए, ये बिल्कुल घी का कलर आने लगा है। और अब हम थोड़ा सा फ्लेम बढ़ा देंगे और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। इसे छोड़कर इस स्टेज पर आप मत हटिएगा। तो इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। और ये देखिए, ये थोड़ी ही देर में बिल्कुल अच्छे से घी निकलने के लिए तैयार है। तो ये देखिए, अब जो घी का जो महिया होता है वो हल्का सा गोल्डन होने लगा है और घी हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब हम इस स्टेज पे घी गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो इसे थोड़ी देर बाद देखेंगे। मक्खन में से जो दूध निकला था उसे हम देगची में रख दिए थे, उसे हम गैस पे चढ़ा देंगे और दो मिनट हाई फ्लेम पर इसे गर्म कर लेंगे। जब इसमें हल्का बॉयल आने लगेगा तो दो चम्मच विनेगर में दो तीन चम्मच पानी डालकर मिक्स कर देंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा डाल देंगे। तो एक बार अचानक से नहीं डालना है पूरा, थोड़ा सा डालेंगे और इसे चलाते रहेंगे। ये देखिए हल्का सा फटने लगा है दूध। तो अब जो भी बचा है बाकी सारा डाल देंगे इसमें पानी और विनेगर और इसे धीरे धीरे हम इस मिक्स करेंगे। तो ये देखिए दूध बिल्कुल अच्छे से फट गया है, इसमें छेना बिल्कुल अलग से दिखने लगा है। तो अब हम इस स्टेज पे चूल्हे के फ्लेम को बंद कर देंगे और थोड़ी देर इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक हम यहाँ घी देख लेते हैं तो घी यहाँ बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। ये देखिए, इसमें जो भी फैन था सब ख़त्म हो गया है और ये बिल्कुल ठंडा नहीं, हल्का सा गुनगुना है अभी। तो हम इसे एक छन्नी में छान लेंगे। आप चाहे तो कपड़े से भी इसे छान सकते हैं। तो ये बहुत ही आसानी से छन जाता है। ये देखिए, ये छन्नी में इसका मैया आएगा भी तो नीचे घी में बिल्कुल भी नहीं गिरेगा। तो सारे मैया को इस तरीके से छन्नी में डाल करके और एक चम्मच से इसे हल्का हल्का दबाते जाएँगे ताकि इसमें जो भी घी है वो सारा निकल जाए। तो इस तरीके से हम धीरे धीरे चारों तरफ़ से इसे दबा देंगे। तो ये देखिए सारा घी इसमें से निकल गया है। अब ये बिल्कुल ड्राई हो गया है। तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं, इससे भी कोई रेसिपी बना सकते हैं, हलवा बना सकते हैं या इसका बेसन में मिलाकर लड्डू बना सकते हैं, लेकिन इसका हम बाद में यूज़ बताएँगे। तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख दे रहे हैं। या जब बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो किसी भी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके इसे रख देंगे। अब ये देखिए, जो दूध को जो हम फाड़ कर रखे थे ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, हल्का सा गुनगुना है। बिल्कुल ठंडा नहीं करेंगे इसे, हल्का सा गुनगुना ही रखेंगे। अब हम एक कपड़ा ले लेंगे, सूती कपड़ा होना चाहिए। आप इसे कोई दुपट्टे से भी छान सकते हैं और इस इसे एक गमले में रखकर इसे पूरा डाल देंगे। छेना डालकर इसमें हम थोड़ा पानी डाल देंगे ताकि जो भी विनेगर इसमें डाला है, हल्का सा भी खटास है तो वो ख़त्म हो जाए। तो पानी से छान कर उस पानी को हम फेंक देंगे। और ये देखिए, आप चाहे तो एक पानी से और हम इसे वॉश कर लेंगे ताकि अगर इसकी कोई रेसिपी हम बनाएं छेने की तो इसमें थोड़ा भी खटास नहीं रहे। तो ये देखिए, ये एक पानी से और हम वॉश कर लिया है और इसे पोटली टाइप बना करके इसे हाथ से अच्छे से बिल्कुल पूरा पानी निचोड़ लेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने सारा पानी निचोड़ लिया है। आपको जितना मोटा पनीर बनाना हो उस हिसाब से पोटली बांधिएगा। तो ये देखिए, ये इस तरीके से पोटली बांधकर और आप पनीर को थोड़ा हाथ से बैठा के देख लीजिएगा कि कितना मोटा बन रहा है ये। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने दबाते हुए इसको फैला दिया है। तो ये हमारा करीब एक इंच का पनीर बनकर तैयार होगा, एक इंच मोटा। और इस पर से हम एक प्लेट डाल देंगे और इस पर करीबन एक से डेढ़ के जी का वज़न का कोई भी सामान आप डाल दीजिए, जैसे दाल का डब्बा हो, चीनी का डब्बा हो, उसे डाल दीजिए और दो से तीन घंटा छोड़ दीजिए। ये देखिए, दो तीन घंटे बाद हम इसे दिखा रहे हैं आपको। तो ये देखिए, पनीर बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। तो हम इसे खोलकर आपको दिखा दे रहे हैं कट करके।
तो देखिए ये पनीर बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। ये तकरीबन एक इंच का बनकर तैयार हुआ है मोटा। तो ये देखिए, ये हम इसे कट करके भी दिखा देते हैं आपको कि ये पनीर बिल्कुल अच्छे से सेट हुआ है, बिल्कुल अंदर से बैठा हुआ तैयार हुआ है। ये कितना अच्छा पनीर बनकर तैयार हुआ है। इसे हमने दो से तीन घंटा सेट करने के लिए रख दिया था। तो कितने आसानी से malai se ghi और पनीर बनकर तैयार हो गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।